नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त विक्रम और आप देख रहे हैं हमारा चैनल Study WiFi GK ki DUNIYA। और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के लेकर आया हूं टॉप 50 QUESTION। जी हाँ तो टॉप 50 QUESTION, जो कि ऐसा QUESTION आपने पहले कभी नहीं पढ़ा होगा। मैं तो कहूँगा ये 100% गारंटी के साथ इसे आप अगर पढ़ लेते हो तो 5 नंबर तो पक्का हो ही जाएगा। जी हाँ दोस्तों, 5 नंबर तो पक्का हो ही जाएगा, मैं अपने विश्वास के साथ कह सकता हूँ। जो कि railway, NTPC, group D, SSC, forest guard, forces इत्यादि एग्जाम्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जी हाँ दोस्तों, ये सब एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि यह QUESTION बार-बार हमारे एग्जाम्स में लगातार दोहराया जाता है। तो दोस्तों, इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने हमारे चैनल Study WiFi GK ki DUNIYA को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे के दिए गए रेड बटन को दबाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ घंटे के आइकन को भी दबा दीजिए ताकि लेटेस्ट वीडियो हमारा सबसे पहले आप लोगों को मिल सके। और दोस्तों, इस वीडियो को स्किप करके बिल्कुल भी ना देखें। जी हाँ, तो स्किप करके बिल्कुल भी ना देखें और गौर पूरा अंत तक और वो भी गौर से देखिए। हो सकता है आपके एग्जाम्स का फर्स्ट QUESTION जो हो हमारे इस वीडियो का लास्ट QUESTION हो जाए। तो दोस्तों, अगर ये वीडियो आप लोग लोगों को लगता है कि लाइक करना चाहिए तो लाइक कर दीजिए और साथ ही साथ शेयर भी कर दीजिए ताकि लेटेस्ट वीडियो हमारे सबसे पहले आप लोगों को मिल सके। तो चलिए दोस्तों, समय को ना गवाते हुए स्टार्ट करते हैं हम अपने पहले QUESTION से। तो हमारा पहला QUESTION बोला जा रहा है भारतीय उपमहाद्वीप। जी हाँ तो भारतीय उपमहाद्वीप मूलतः किसका अंग था? तो इसका सही आंसर दोस्तों गोंडवाना लैंड का। जी हाँ तो भारतीय उपमहाद्वीप जो है वो मूलतः किसका अंग था? तो गोंडवाना लैंड का यह मुख्यतः एक अंग था। इसी के साथ चलेंगे हम लोग अगले QUESTION की ओर। तो हमारा अगला QUESTION बोला जा रहा है दिल्ली में स्थित, जी हाँ तो दिल्ली में स्थित शांतिवन समाधि किसकी है? जी हाँ तो शांतिवन समाधि किसकी है? तो इसका सही आंसर दोस्तों जवाहरलाल नेहरू की। जी हाँ दोस्तों, दिल्ली में स्थित शांतिवन समाधि जो है वो जवाहरलाल नेहरू की समाधि है। इसी के साथ चलेंगे हम लोग अगले QUESTION की ओर। तुम्हारा अगला QUESTION बोला जा रहा है अजंता की गुफाएं। जी हाँ दोस्तों, अजंता की गुफाएं कहाँ स्थित है? तो इसका सही आंसर है दोस्तों महाराष्ट्र में। जी हाँ दोस्तों, अजंता की जो गुफा है वो महाराष्ट्र में स्थित है। इसी के साथ चलेंगे हम लोग अगले QUESTION की ओर। तुम्हारा अगला QUESTION बोला जा रहा है सालारगंज। जी हाँ तो सालारगंज जो है संग्रहालय कहाँ स्थित है? तो इसका सही आंसर दोस्तों हैदराबाद में। जी हाँ तो सालारगंज संग्रहालय जो है वो हैदराबाद में स्थित है। इसी के साथ बढ़ेंगे हम लोग हम लोग अगले QUESTION की ओर। तुम्हारा अगला QUESTION बोला जा रहा है कौन सा नृत्य, जी हाँ तो निम्नलिखित में से कौन सा नृत्य स्त्री पुरुष दोनों के लिए है? जी हाँ तो यहाँ बहुत ही महत्वपूर्ण QUESTION है और भी भी की आई QUESTION है। कौन सा नृत्य जो है वो स्त्री और पुरुष पुरुष दोनों के लिए है? तो इसका सही आंसर दोस्तों गैर नृत्य। जी हाँ तो गैर नृत्य जो है वो स्त्री और पुरुष दोनों के लिए है। इसी के साथ चलेंगे हम लोग अगले, अगले QUESTION की ओर। तुम्हारा अगला QUESTION बोला जा रहा है पतंजलि का संबंध किससे है? जी हाँ तो पतंजलि का संबंध किससे है? तो इसका सही आंसर है दोस्तों योग दर्शन से। जी हाँ तो यह QUESTION जो है हमारे एग्जाम में बार बार लगातार ही पूछे जा रहे हैं। पतंजलि का संबंध किससे है? तो इसका सही आंसर है योग दर्शन से। इसी के साथ चलेंगे हम लोग अगले QUESTION की ओर। तुम्हारा अगला QUESTION बोला जा रहा है ब्रह्म समाज के संस्थापक कौन है? तो इसका सही आंसर दोस्तों राजा राम मोहन राय। जी हाँ, तो ब्रह्म समाज के संस्थापक कौन है? तो राजा राम मोहन राय है। इसी के साथ चलेंगे हम लोग अगले QUESTION की ओर। तुम्हारा अगला QUESTION बोला जा रहा है लोसांग। जी हाँ, तो लोसांग एक उत्सव है जो मनाया जाता है। जी हाँ, तो लोसांग उत्सव जो है वो कहाँ मनाया जाता है? तो इसका सही आंसर दोस्तों भी भी आई ये भी QUESTION है, ये हमारे SSC EXAM में दो तीन बार लगातार ही पूछा गया था। तो लोसांग उत्सव जो है वो कहाँ मनाया जाता है? तो इसका सही आंसर दोस्तों सिक्किम में। इसी के साथ चलेंगे हमारे अगले QUESTION की ओर। तुम्हारा अगला QUESTION बोला जा रहा है एलोरा के, जी हाँ, तो एलोरा के गुफा मंदिर किससे संबंधित है? जी हाँ, तो यहाँ पे गुफा होना चाहिए, गुहा हो गया है, गुफा। एलोरा के गुफा मंदिर जो है किससे संबंधित है? तो इसका सही आंसर है दोस्तों ये हिंदू धर्म और बौद्ध धर्म दोनों से ही संबंधित है। जी हाँ, तो हिंदू धर्म और बौद्ध धर्म दोनों से ही ये संबंधित है। इसी के साथ चलेंगे हम लोग अगले QUESTION की ओर। तुम्हारा अगला QUESTION बोला जा रहा है शक कैलेंडर का पहला महीना होता है। जी हाँ, तो शक कैलेंडर का पहला महीना क्या होता है? तो इसका सही आंसर दोस्तों चैत्र। जी हाँ, तो जिसको हिंदी महीना कहते हैं, तो हिंदी महीने का पहला महीना क्या होता है? तो चैत्र होता है। इसी के साथ चलते हैं हम अपने अगले QUESTION की ओर। तुम्हारा अगला QUESTION बोला जा रहा है चार मीनार कहाँ स्थित है? जी हाँ, तो चार मीनार कहाँ स्थित है? तो इसका सही आंसर दोस्तों हैदराबाद में। जी हाँ, तो चार मीनार जो है वो हैदराबाद में स्थित है। इसी के साथ चलेंगे हम लोग अगले QUESTION की ओर। तुम्हारा अगला QUESTION बोला जा रहा है अंतर्राष्ट्रीय मजदूर दिवस। जी हाँ, तो अंतर्राष्ट्रीय मजदूर दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका सही आंसर दोस्तों एक मई को। जी हाँ, तो एक मई को अंतर्राष्ट्रीय मजदूर दिवस मनाया जाता है। इसी के साथ चलेंगे हम लोग अगले QUESTION की ओर। तुम्हारा अगला QUESTION बोला जा रहा है नौकरशाही। जी हाँ, तो नौकरशाही की नियुक्ति की प्रकृति कैसी होती है? तो इसका सही आंसर दोस्तों अस्थायी। जी तो नौकरशाही की जो प्रकृति होती है उसकी नियुक्ति कैसी होती है? तो इसका सही आंसर दोस्तों अस्थायी होती है। इसी के साथ चलेंगे हम लोग अगले QUESTION की ओर, और ये QUESTION बहुत ही ज़्यादा वी वी आई है। जी हाँ, तो very very important, very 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 important question है। अगर जितना ही वेरी लगाए इसमें बहुत कम है, क्योंकि ये QUESTION हमारे रेलवे के एग्जाम्स में दो तीन बार लगातार ही पूछा जा चुका है। गिरनार पहाड़ी कहाँ स्थित है? जी हाँ तो गिरनार पहाड़ी कहाँ स्थित है? तो इसका सही आंसर दोस्तों गुजरात में। जी हाँ, तो गिरनार पहाड़ी जो है गुजरात में स्थित है। तो दोस्तों इसको रट लीजिए ताकि ये QUESTION अगली बार आए तो ये छूटने ना पाए। तो गिरनार पहाड़ी कहाँ स्थित है? गुजरात में स्थित है। इसी के साथ चलेंगे हम लोग अगले QUESTION की ओर। तुम्हारा अगला QUESTION बोला जा रहा है माइकल एंजेलो। जी हाँ, तो माइकल एंजेलो नामक वायरस विश्व में चिंता का कारण कब बनी? जी हाँ, तो माइकल एंजेलो नामक वायरस जो है वो विश्व में चिंता का कारण कब बनी थी? तो इसका सही आंसर दोस्तों उन्नीस सौ तिरानवे में। यानी कि कहने का मतलब QUESTION यह है दोस्तों कि माइकल एंजेलो नामक वायरस जो है वो कब फैली थी? जी हाँ, तो बहुत ही खतरनाक और घातक ये वायरस थी जो कि उन्नीस सौ तिरानवे में ये फैली थी। इसी के साथ चलेंगे हम लोग अगले QUESTION की ओर। तुम्हारा अगला QUESTION बोला जा रहा है तोताए हिंद। जी तो तोताए हिंद उपनाम से जाने जाते हैं। जी तो तोताए हिंद के उपनाम से कौन जाने जाते हैं? तो इसका सही आंसर दोस्तों अमीर खुसरो। जी तो अमीर खुसरो जो हैं तोताए हिंद के नाम से जाने जाते हैं। इसी के साथ चलेंगे हम लोग अगले QUESTION की ओर। तो हमारा अगला QUESTION बोला जा रहा है अमीर खुसरो। जी तो अमीर खुसरो का वास्तविक नाम क्या है? जी हाँ दोस्तों, बहुत ही महत्वपूर्ण QUESTION है। अमूर, अमीर खुसरो का वास्तविक नाम क्या है? तो मोहम्मद हसन। जी हाँ, तो मोहम्मद हसन जो है वो अमीर खुसरो का वास्तविक नाम है। इसी के साथ चलेंगे हम लोग अगले QUESTION की ओर। तो हमारा अगला QUESTION बोला जा रहा है संगीत की दुनिया का। जी हाँ तो संगीत के दुनिया के सितार का जादूगर किन्हें जाना जाता है? तो इसका सही आंसर दोस्तों रहीम सेन। जी हाँ, तो रहीम सेन जो है वो सितार के जादूगर के नाम से जाने जाते हैं। इसी के साथ चलते हैं हम अपने अगले QUESTION की ओर। तुम्हारा अगला QUESTION बोला जा रहा है गुरु नानक का वास्तविक नाम क्या है था? जी हाँ, तो गुरु नानक का वास्तविक नाम क्या था? तो इसका सही आंसर है दोस्तों नानक। जी हाँ, तो नानक उनका वास्तविक नाम था और गुरु, गुरु की उपाधि देने के कारण उन्हें गुरु नानक की भी कहा जाने लगा। इसी के साथ चलेंगे हम लोग अगले QUESTION की ओर। तुम्हारा अगला QUESTION बोला जा रहा है गौतम बुद्ध। जी हाँ, तो गौतम बुद्ध का वास्तविक नाम क्या था? तो इसका सही आंसर दोस्तों सिद्धार्थ। जी हाँ, तो सिद्धार्थ जो है वो गौतम बुद्ध का वास्तविक नाम है। जी हाँ दोस्तों, गौतम बुद्ध का वास्तविक नाम क्या है? तो सिद्धार्थ। उन्हें ज्ञान प्राप्ति के बाद जो है वो गौतम बुद्ध कहलाए। इसी के साथ चलेंगे हम लोग अगले QUESTION की ओर। तुम्हारा अगला QUESTION बोला जा रहा है स्वामी विवेकानंद। जी हाँ तो स्वामी विवेकानंद का वास्तविक नाम क्या है? तो इसका सही आंसर दोस्तों नरेंद्र नाथ। जी हाँ तो नरेंद्र नाथ दत्त। जी हाँ तो नरेंद्र नाथ दत्त जो है वो स्वामी विवेकानंद का वास्तविक नाम है। इसी के साथ चलेंगे हम लोग अगले QUESTION की ओर। तुम्हारा अगला QUESTION बोला जा रहा है, किसने कहा था दिल्ली अभी दूर है? जी हाँ तो बहुत ही महत्वपूर्ण QUESTION, ये भी QUESTION हमारे एग्जाम्स में लगातार ही दोहराए जा रहे हैं। दिल्ली अभी दूर है किसने कहा था? तो इसका सही आंसर दोस्तों निजामुद्दीन औलिया। जी हाँ तो निजामुद्दीन औलिया ने यह कहा था कि दिल्ली अभी दूर है। इसी के साथ चलेंगे हम लोग अगले QUESTION की ओर। तुम्हारा अगला QUESTION बोला जा रहा है, हमारा अगला QUESTION बोला जा रहा है दुख में, जी हाँ तो दुख में सुमिरन सब करे सुख में करे न कोई, यह पंक्ति किसने लिखी है? जी हाँ तो दुख में सुमिरन सब करे सुख में करे न कोई, यह पंक्ति किसने लिखी है? तो इसका सही आंसर दोस्तों कबीर दास ने। जी हाँ तो कबीर दास ने दुख में सुमिरन सब करे और सुख में करे न कोई, यह पंक्ति लिखी है। इसी के साथ हमारा अगला बोला जा रहा है चौबीस, यानी कि चौबीस नंबर QUESTION है, कहा जा रहा है कर्म ये वाधिकास्ते, जी हाँ तो कर्म ये वाधिकास्ते माँ फलेसु कदाचना किस धर्म के ग्रंथ की उक्त है? जी हाँ तो किस ग्रंथ, किस धर्म ग्रंथ की उक्त है? तो इसका सही आंसर है दोस्तों श्रीमद् भागवत गीता। जी हाँ तो श्रीमद् भागवत गीता की यह पंक्ति है। इसी के साथ चलेंगे हम लोग अगले QUESTION की ओर। तो हमारा अगला QUESTION बोला जा रहा है, किसने कहा था राम और रहीम एक ही ईश्वर के दो अलग अलग नाम है? तो इसका सही आंसर दोस्तों कबीर दास ने। जी हाँ तो कबीर दास ने कहा था कि राम और रहीम जो है एक ही पंक्ति, एक ही ईश्वर के दो अलग अलग नाम है। इसी के साथ चलेंगे हम लोग अगले QUESTION की ओर। तुम्हारा अगला QUESTION बोला जा रहा है आदि शंकराचार्य का जन्म कहाँ हुआ था? जी हाँ दोस्तों आदि शंकराचार्य का जन्म कहाँ हुआ था? तो इसका सही आंसर दोस्तों कलादी में। जी हाँ दोस्तों कलादी में आदि शंकराचार्य का जन्म हुआ था। इसी के साथ चलेंगे हम लोग अगले QUESTION की ओर। तुम्हारा अगला QUESTION बोला जा रहा है ईसा मसीह का जन्म कहाँ हुआ था? जी हाँ तो बहुत ही महत्वपूर्ण QUESTION है, ईसा मसीह का जन्म कहाँ हुआ था? तो इसका सही आंसर है दोस्तों बेथलेहम में। जी हाँ तो बेथलहेम में उनका जन्म हुआ था। इसी के साथ चलेंगे हम लोग अगले QUESTION की ओर। तुम्हारा अगला QUESTION बोला जा रहा है यामिनी किस कृष्णमूर्ति। जी हाँ तो यामिनी कृष्णमूर्ति का संबंध किस शास्त्रीय नृत्य से है? तो इसका सही आंसर दोस्तों भरतनाट्यम से। जी हाँ दोस्तों और ये वी वी आई QUESTION है। जी हाँ दोस्तों वी वी आई QUESTION है क्योंकि यह हमारे एग्जाम्स में लगातार ही पूछे जा रहे हैं। जी हाँ तो यामिनी कृष्णमूर्ति का संबंध किस शास्त्रीय नृत्य से है? तो इसका सही आंसर दोस्तों भरतनाट्यम से। इसी के साथ चलेंगे हम लोग अगले QUESTION की ओर। तुम्हारा अगला QUESTION बोला जा रहा है बिरजू महाराज। जी हाँ तो बिरजू महाराज किस क्षेत्र के विख्यात कलाकार हैं? तो इसका सही आंसर है दोस्तों कथक नृत्य। जी हाँ तो कथक नृत्य के प्रसिद्ध जो है वो बिरदू, बिरजू महाराज हैं। इसी के साथ चलेंगे हम लोग अगले QUESTION की ओर। तुम्हारा अगला QUESTION बोला जा रहा है भारत, भारती, जी हाँ दोस्तों, भारती शिवाजी किस शैली के नृत्य के लिए प्रसिद्ध हैं? तो इसका सही आंसर दोस्तों मोहिनीअट्टम। जी हाँ दोस्तों, भारती शिवाजी जो हैं वो मोहिनीअट्टम नृत्य, नृत्य के लिए प्रसिद्ध हैं। इसी के साथ चलेंगे हम लोग अगले QUESTION की ओर। तुम्हारा अगला QUESTION बोला जा रहा है रंगोली भारत के किस क्षेत्र की प्रमुख लोक कला है? तो इसका सही आंसर दोस्तों महाराष्ट्र की। जी हाँ तो रंगोली जो है वो महाराष्ट्र की प्रमुख एक लोक कला है। इसी के साथ चलेंगे हम लोग अगले QUESTION की ओर। तुम्हारा अगला QUESTION बोला जा रहा है अल्पना। जी हाँ तो अल्पना भारत के किस क्षेत्र की प्रमुख लोक कला है? तो इसका सही आंसर दोस्तों पश्चिम बंगाल की। जी हाँ तो अल्पना जो है वो भारत के पश्चिम बंगाल की एक लोक कला है। इसी के साथ चलेंगे हम लोग अगले QUESTION की ओर। तुम्हारा अगला QUESTION बोला जा रहा है गुरु नानक देव का जन्म कब हुआ था? तो इसका सही आंसर दोस्तों उन्नीस चौदह सौ उनहत्तर ईस्वी में। जी हाँ, तो गुरु नानक देव का जन्म जो है वो चौदह सौ उनहत्तर ईस्वी में हुआ था। इसी के साथ चलेंगे हम लोग अगले QUESTION की ओर। तुम्हारा अगला QUESTION बोला जा रहा है त्यागराज। जी हाँ तो त्यागराज कौन थे? तो इसका सही आंसर दोस्तों एक संगीतज्ञ। जी हाँ तो त्यागराज जो थे एक संगीतज्ञ थे। इसी के साथ चलेंगे हम लोग अगले QUESTION की ओर। तुम्हारा अगला QUESTION बोला जा रहा है बंगाल में भक्ति आंदोलन के प्रवर्तक थे कौन थे? तो इसका सही आंसर दोस्तों चैतन्य। जी हाँ, तो बंगाल में जो भक्ति आंदोलन के प्रवर्तक थे वो चैतन्य थे। इसी के साथ चलेंगे हम लोग अगले QUESTION की ओर। तुम्हारा अगला QUESTION बोला जा रहा है भारत में पुनर्जागरण का जन्म किसे कहा जाता है? तो इसका सही आंसर दोस्तों राजा राम मोहन राय। जी तो भारत में पुनर्जागरण का जनक किसे कहा जाता है? तो राजा राम मोहन रॉय को कहा जाता है। इसी के साथ चलेंगे हम लोग अगले QUESTION की ओर। तुम्हारा अगला QUESTION बोला जा रहा है संत कबीर का जन्म कहाँ हुआ था? जी हाँ तो संत कबीर का जन्म कहाँ हुआ था? तो इसका सही आंसर दोस्तों वाराणसी में। जी हाँ तो संत कबीर का जन्म जो है वो कहाँ हुआ था? तो वाराणसी में। इसी के साथ चलेंगे हम लोग अगले QUESTION की ओर। तुम्हारा अगला QUESTION बोला जा रहा है महावीर का जन्म। जी हाँ तो महावीर का जन्म किस घराने में हुआ था? तो इसका सही आंसर दोस्तों क्षत्रिय। जी हाँ तो महावीर का जन्म जो है वो क्षत्रिय घराने में हुआ था। इसी के साथ चलेंगे हम लोग अगले QUESTION की ओर। तुम्हारा अगला QUESTION बोला जा रहा है बुद्ध किस वंश के से संबंधित हैं? जी हाँ तो और ये हमारा वी वी आई QUESTION का बहुत ही अगला पार्ट है। तो जी हाँ तो यह बुद्ध किस वंश से संबंधित है? तो शाक्य वंश से। जी हाँ दोस्तों, और महावीर किससे? तो क्षत्रिय से। जी हाँ तो महावीर क्षत्रिय वंश से थे और बुद्ध जो है शाक्य वंश थे, वंश से थे। इसी के साथ चलेंगे हम लोग अगले QUESTION की ओर। तुम्हारा अगला QUESTION बोला जा रहा है ज्ञान प्राप्ति से पूर्व महावीर का नाम क्या था? तो इसका सही आंसर दोस्तों वर्धमान। जी हाँ दोस्तों, महावीर का ज्ञान प्राप्ति से पूर्व क्या नाम था? तो वर्धमान। और गौतम बुद्ध का पूर्व नाम क्या था? तो सिद्धार्थ। जी हाँ तो ध्यान दीजिएगा। इसी के साथ चलेंगे हम लोग अगले QUESTION की ओर। तुम्हारा अगला QUESTION बोला जा रहा है, निम्न में से कौन सा संत महाराष्ट्र के थे? तो इसका सही आंसर दोस्तों तुकाराम। जी हाँ, तो तुकाराम संत जो थे वो महाराष्ट्र के थे। इसी के साथ चलेंगे हम लोग अगले QUESTION की ओर। तुम्हारा अगला QUESTION बोला जा रहा है, दक्षिण भारत के अलवर कौन थे? तो इसका सही आंसर दोस्तों संत। जी हाँ, तो दक्षिण भारत के अलवर कौन थे? तो संत। इसी के साथ चलेंगे हम लोग अगले QUESTION की ओर। तुम्हारा अगला QUESTION बोला जा रहा है, सिखों के किस गुरु का जन्म पटना साहिब में हुआ था? तो इसका सही आंसर दोस्तों गुरु गोविंद सिंह का। जी हाँ, गुरु गोविंद सिंह का जन्म पटना के साहिब में हुआ था। इसी के साथ चलेंगे हम लोग अगले QUESTION की ओर। तुम्हारा अगला QUESTION बोला जा रहा है, सिख गुरु अर्जुन देव, जी हाँ, तो सिख गुरु अर्जुन देव किसके शासनकाल में थे? तो इसका सही आंसर दोस्तों जहांगीर के शासनकाल में। जी हाँ, तो सिख गुरु गुरु अर्जुन देव जो थे वो जहांगीर के शासनकाल में थे। इसी के साथ चलेंगे हम लोग अगले QUESTION की ओर। तुम्हारा अगला QUESTION बोला जा रहा है, खालसा पंथ की स्थापना किसने की थी? तो इसका सही आंसर दोस्तों गुरु गोविंद सिंह ने। जी हाँ, तो खालसा पंथ की स्थापना जो है वो गुरु गोविंद सिंह ने की थी। इसी के साथ चलेंगे हम लोग अगले QUESTION की ओर। तुम्हारा अगला QUESTION बोला जा रहा है, राग मियाँ का की मल्हार, जी हाँ, तो राग मियाँ की मल्हार के रचयिता किसे माना जाता है? तो इसका सही आंसर दोस्तों तानसेन। जी हाँ दोस्तों, मियाँ के मल्हार के रचयिता जो है वो तानसेन है। इसी के साथ चलेंगे हम लोग अगले QUESTION की ओर। तुम्हारा अगला QUESTION बोला जा रहा है, कथक कहाँ का नृत्य है? जी हाँ दोस्तों, कथक जो है कहाँ का नृत्य है? तो इसका सही आंसर दोस्तों उत्तरी भारत का। जी हाँ दोस्तों, उत्तरी भारत का जो नृत्य है वो कथक है। इसी के साथ चलेंगे हम लोग अगले QUESTION की ओर। तुम्हारा अगला QUESTION बोला जा रहा है, मुखौटा नृत्य का संबंध किस नृत्य शैली से है? जी तो मुखौटा नृत्य का संबंध किस किस नृत्य शैली से है? तो इसका सही आंसर दोस्तों कथकली। जी तो कथकली से संबंधित है। इसी के साथ चलेंगे हम लोग अगले QUESTION की ओर। तुम्हारा अगला QUESTION बोला जा रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा एक शास्त्रीय नृत्य नहीं है? तो दोस्तों यहाँ पे जो है गरबा जो है एक शास्त्रीय नृत्य नहीं है। इसी के साथ चलेंगे हम अपने इस वीडियो के सबसे लास्ट QUESTION की ओर। तुम्हारा सबसे लास्ट QUESTION बोला जा रहा है, निम्नलिखित में से किस नृत्य का उद्भव उत्तर भारत में हुआ है? तो इसका सही आंसर है दोस्तों कथक का। जी दोस्तों, कथक का उद्भव जो है उत्तर भारत में हुआ है। तो दोस्तों आज का ये वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आता है तो लाइक कर दीजिए और साथ ही साथ ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कर दीजिए ताकि हर किसी को ये वीडियो मिल सके। और दोस्तों इस वीडियो को देखने के बाद अगर और जिन लोगों ने हमारे चैनल Study WiFi, जी तो Study WiFi GK ki DUNIYA को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ घंटे का बटन भी दबा दीजिए ताकि लेटेस्ट वीडियो हमारा सबसे पहले आप लोगों को मिल सके। तो दोस्तों इस वीडियो के देखने के बाद कोई सूचना, सुझाव या फिर शिकायत है तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट कर सकते हैं। इस वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।